नमस्कार दोस्तों, जय मां भद्रकाली, जय महाकाल। हमारे YouTube channel Prachin Mantra Rahasya में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। तो दोस्तों, आज मैं आपको बताने जा रहा हूं एक ऐसी विधि, एक ऐसा टोटका जिसको करते ही आपका शत्रु पहले तो अंधा और उसके बाद हमेशा हमेशा के लिए आपके रास्ते से हट जाएगा। जी हां दोस्तों, शत्रु की आंख की रोशनी खत्म करने का और शत्रु को हमेशा हमेशा के लिए अपने रास्ते से हटाने का शत्रु मारण मंत्र, शत्रु को अंधा करने की विधि आज मैं इस वीडियो के जरिए आपको संपूर्ण तरीके से बताने जा रहा हूं। तो दोस्तों, इस टोटके की संपूर्ण विधि जानने के लिए हमारे इस वीडियो को अंत तक अवश्य देखें। अगर आपने अभी तक हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सबसे पहले नीचे दिए लाल बटन के ऊपर क्लिक करें और अभी हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करें। तो आइए दोस्तों, मैं आपको बताता हूं कि इस टोटके का इस्तेमाल आप किस तरीके से कर सकते हैं जिससे कि आपका शत्रु कुछ समय में ही अपनी आंखों की रोशनी खो देगा और उसके बाद आपके रास्ते से हमेशा हमेशा के लिए हट जाएगा। दोस्तों, शत्रु होते नहीं हैं, शत्रु खुद ब खुद ही पैदा हो जाते हैं। आपकी तरक्की, आपकी खुशहाली और आपके परिवार की खुशियों की जलन ही आपके शत्रुओं को पैदा करती है। अगर ऐसे शत्रु आपके जीवन में हैं तो यह टोटका आपके लिए रामबाण सिद्ध हो सकता है, क्योंकि इस टोटके के उपाय मात्र ही आपका शत्रु कभी भी आपके और आपके परिवार के रास्ते में नहीं आएगा, वह आपके रास्ते से हमेशा हमेशा के लिए दूर चला जाएगा। तो दोस्तों, इस टोटके को करने के लिए आपने क्या करना होगा कि अपने शत्रु के घर से थोड़ी सी मिट्टी लेकर आनी है और उस मिट्टी को आपने आटे के अंदर मिक्स करना है और उस आटे में आपने गाय का दूध डालना है और उसके बाद आपने एक ऐसे पुतले का निर्माण कर लेना है। करने के बाद दोस्तों, आपने क्या करना होगा कि अपने शत्रु का जो नाम होगा वह लोहे की कील द्वारा इसकी छाती के ऊपर आपने लिख देना है। और दोस्तों, इस टोटके को करने के लिए आपने शनिवार का दिन, अमावस्या का दिन चुनना है। शनिवार या अमावस्या किसी भी एक दिन को चुन लीजिए और उसी दिन आप इस टोटके का आयोजन कीजिए। उसके बाद दोस्तों, आपने क्या करना होगा कि जैसे ही आप यह विधि कर लें, उसके बाद आपने एक ऐसा स्थान भी चुनना है साथ में जहां पर आपके अलावा कोई दूसरा व्यक्ति प्रवेश ना करे, क्योंकि देखो दोस्तों, ये जो टोटका है यह तंत्र क्रिया है। तंत्र क्रिया हमेशा जंगलों में, शमशानों में या ऐसे स्थानों पर की जाती है जहां पर कोई भी ऐसा व्यक्ति ना आए जिसके छाया पड़ने के मात्र ही हमारे काम को दोष हो। क्योंकि दोस्तों अगर किसी और व्यक्ति की परछाई भी अगर इस काम के ऊपर पड़ेगी तो हमारे काम में विघ्न पैदा हो जाएगा। तो इस चीज का भी आप अवश्य ध्यान रखिएगा। शनिवार का दिन चुन लेना है। अपने शत्रु के घर से आपने थोड़ी सी मिट्टी लेकर आनी है और उस मिट्टी को आटे में मिलाना है और उसके अंदर गाय का दूध डालकर आपने इस पुतले का निर्माण कर लेना है। उसके बाद दोस्तों आपने क्या करना होगा कि आपने दो लौंग लेनी है इस प्रकार से। ये देखिए दोस्तों, आपने दो लौंग ले लेनी है और उसके बाद में आपने एक सुपारी लेनी है इस प्रकार से। उसके बाद दोस्तों मैं आपको मंत्र बताने जा रहा हूं, उस मंत्र का आपने जाप करना है। तो सबसे पहले दोस्तों आपने एक लौंग को इस प्रकार से ले लेना है और इसके ऊपर टोटल 108 बार मंत्र का जाप करना है। जो मंत्र रहेगा दोस्तों वह है ओम शु खले स्वाहा, ओम शु खले स्वाहा। उसके बाद दोस्तों आपने इस लौंग को अग्नि के अंदर इस प्रकार से जला लेना है। दीपक के द्वारा अग्नि प्रचलित कर लीजिएगा और जैसे ही आपकी लौंग इस प्रकार से जल जाए, इस लौंग को आपने अपने शत्रुओं की आंख में इस प्रकार से डाल देना होगा। उसके बाद दोस्तों आपने फिर से यह लौंग उठानी है, 108 बार उसी मंत्र का जाप करना है, ओम शु खले स्वाहा। और आपने इस लौंग को भी इस प्रकार से फिर जला लेना है और जलाने के बाद दोस्तों आपने इस लौंग को भी अपनी शत्रु की दूसरी आंख में डाल देना है। और डालने के बाद दोस्तों आपने क्या करना होगा कि एक सुपारी आपने इस प्रकार से लेनी है और अपने शत्रु की नाभि के ऊपर इस प्रकार से आपने रख देनी है, जहां पर आपने अपने शत्रु का नाम लिखा हुआ था। उसके बाद दोस्तों आपने क्या करना होगा कि एक मंत्र जो सिद्ध शाबर मंत्र है मैं आपको बताने जा रहा हूं, उस मंत्र को आपने टोटल 551 बार जाप करना है। यह मंत्र आपका सिद्ध हो जाएगा और यह टोटका भी आपका संपूर्ण हो जाएगा। 551 बार आपने इस मंत्र का जाप करना है। तो दोस्तों मंत्र मैं आपको बोलकर बताने जा रहा हूं, ध्यान से सुनिएगा। ओम कली समस्त शत्रुणा स्तंभिना ओम कली ओम फट स्वाहा। तो दोस्तों इस मंत्र का आपने टोटल 551 बार जाप कर लेना है और जैसे जैसे आप इस मंत्र का जाप करते जाएं, थोड़ी सी चुटकी भरकर हल्दी इस पुतले के ऊपर डालते जाएं। टोटल 551 बार आपने इस मंत्र का जाप करना है और 551 हल्दी की चुटकियां आपने इस पुतले के ऊपर डालते ही जाना है। जैसे ही दोस्तों आपकी यह समस्त क्रिया समाप्त हो, उसके बाद में आपने एक हल्दी की गांठ लेनी है और यह शत्रु के मुख के ऊपर इस प्रकार से रख देनी है।
और दोस्तों, जैसे ही आपके मंत्र जाप पूरे होते हैं, मंत्र जाप पूरे होने के बाद आपने क्या करना होगा कि इस पुतले को आपने इस प्रकार से उठा लेना है। हल्दी, लौंग और सुपारी सहित ही आपने इस पुतले को उठा लेना है और आपने उसी मंत्र का जाप वापस करना है जो शुरुआत में हमने लौंग जलाकर अपने शत्रु की आंखें की रोशनी खत्म करने के लिए किया था। तो वह मंत्र रहेगा ओम शू खले स्वाहा। तो दोस्तों, इस मंत्र का जाप करते हुए इस अग्नि के चारों तरफ इस पुतले को टोटल हमने 11 बार घुमा लेना है। जी हाँ दोस्तों, 11 बार हमने जाप करते जाना है, इस पुतले को अग्नि के द्वारा घुमाते जाना है। और घुमाने के बाद दोस्तों एक काले कपड़े के अंदर इस पुतले को हमने लपेट लेना है। और लपेटने के बाद क्या करना होगा दोस्तों कि हमें इस पुतले को ऐसे की ऐसे ले जाकर किसी भी शमशान घाट के अंदर दबाकर आ जाना है। अगर आप शमशान घाट में नहीं जा सकते तो आप इसको झाड़ी की जड़ों में या फिर आक यानी कि जो मदार का पेड़ होता है उसकी जड़ों में दबाकर आ सकते हैं। और टोटल 11 दिन तक दोस्तों आपने क्या करना होगा कि अपने घर से पानी लेकर जाना है और इस पुतले के ऊपर डालकर आना है। अगर आप शमशान घाट में दबाकर आते हो फिर पानी डालने की कोई भी आवश्यकता नहीं है। अगर आप शमशान घाट में इसे नहीं दबाते, बेरी या मदार के पेड़ के नीचे आप इसे दबाते हैं तो आपने अपने घर से जल लेकर जाना है, पानी लेकर जाना है और मंत्र का जाप करते हुए आपने उस पानी को इस पुतले के ऊपर डालकर आना है। मंत्र वही रहेगा, ओम शू खले स्वाहा। इस मंत्र का जाप करते जाना है और एक लीटर पानी ग्यारह दिन तक इस पुतले पर डालकर आइएगा। आपका शत्रु अंधा भी हो जाएगा और हमेशा हमेशा के लिए आपके रास्ते से हट जाएगा। तो दोस्तों, यह एक ऐसा टोटका है जिसकी सहायता से आप अपने बड़े से बड़े शत्रु से हमेशा हमेशा के लिए छुटकारा पा लेंगे। वह अंधा भी हो जाएगा और वह आपके रास्ते से भी हट जाएगा। दोस्तों, इस टोटके को किसी भी ऐसे व्यक्ति के ऊपर बिल्कुल मत कीजिएगा जिससे आपको हानि हो सके, आपको नुकसान पहुंच सके, क्योंकि अगर जल्दबाजी में और गलत तरीके से इस टोटके का इस्तेमाल करेंगे तो हम भी दोषी हो सकते हैं, हमें कोई ना कोई दोष लग सकता है या इस टोटके का दुष्प्रभाव भी हमारे ऊपर आ सकता है। तो दोस्तों, इस टोटके को बहुत सावधानी से करें और किसी ना किसी विशेषज्ञ की सलाह आवश्यक लें। और अगर आपके जीवन में कोई भी समस्या बनी है या इस टोटके की अधिक जानकारी या यह टोटका आप हमारे द्वारा करवाना चाहते हैं तो उसके लिए आप स्क्रीन पर दिखाई नंबरों से हमें संपर्क कर सकते हैं। तो दोस्तों, अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आता है तो इसको लाइक और शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा और हमारे चैनल को अवश्य अवश्य सब्सक्राइब कीजिएगा। तो धन्यवाद दोस्तों, जय मां भद्रकाली, जय महाकाल।